एक इनसान के अंदर जरूरतें इसलिए पैदा हुई हैं, क्योंकि उसमें एक अधूरेपन का भाव है, अपने भीतर पूनता की एक खास भावना का अनुभव करने के लिए ही लोग रिष्टे बनाते हैं। जब अपने किसी प्रियेजन के साथ आपके रिष्टे अच्छे होते हैं, तब आप पूरापन महसूस करते हैं। जब ऐसा नहीं होता, तब आप अधूरा महसूस करते हैं। ऐसा क्यूं है? ये जीवन, जीवन का ये अंच, अपने आप में एक संपून एकाई है। तो ये अधूरा क्यूं महसूस करता है? और एक दूसरे जीवन के अंच के साथ साजेदारी करके ये खुद को त्रिप्त करने की कोशिश क्यूं करता है? इसकी बुनियादी वज़े ये है कि हमने इस जीवन को इसकी पूरी गहराई और आयाम में नहीं खो जाए। हलाकि उनका अधार वही है, लेकिन रिष्टों की प्रक्रिया अपने आप में जटिल होती है। इसमें उमीदें होती हैं। और उमीदें और उमीदें और उमीदें जादातर लोग ऐसी उमीदें बना लेते हैं कि धर्ती पर कोई ऐसा इनसान नहीं होगा जो उन उमीदों को कभी पूरा कर सके। रिष्टों को निभाने की प्रक्रिया में शुरू में मिलने पर उमीदें एक जैसी हो सकती हैं। लेकिन हम जीवन में जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं, लोगों की उमीदें बदल सकती हैं। क्योंकि ये उमीदें बदलती रहती हैं, वे एक सी नहीं रहती और रह भी नहीं सकती। हो सकता है कि एक इंसान एक ही उमीद पर जीवन भर कायम रहे और दूसरे इंसान की उमीदें बदलती जाएं क्योंकि उनके जीवन की समझ और अनुभव बदल रहे हैं अब रिष्टों में टकराव शुरू हो जाता है दुनिया में कहीं भी हो रहे टकरावों की तुलना में घर की चार दिवारी के भीतर जादा जगड़े होते हैं बात सिर्फ इतनी है कि बम नहीं फूटते तो आपको सुनाई नहीं देता शायद वे एक दूसरे को चुप-चाप ठीक कर रहे होते हैं ऐसा होता है क्योंकि लोगों की उमीदें बदलती जाती हैं और वे एक ही रफ्तार से नहीं बदलती बुनियादी तौर पर हमने कोई रिष्टा क्यों बनाना चाहा क्योंकि आप पाते हैं कि बिना किसी रिष्टे के अगर आपके जीवन में किसी भी किस्म का रिष्टा नहीं है तो आप उदास हो जाते हैं तो बुनियादी तौर पर आप एक रिष्टा चाहते हैं क्योंकि आप खुश होना चाहते हैं आप आनंदित होना चाहते हैं या दूसरे शब्दों में आप दूसरे को अपनी खुशी के सुरोत की तरह इस्तमाल करने की कोशिश कर रहे हैं अगर आप अपने सभाव से ही खुश हैं तो रिष्टे आपके लिए अपनी खुशी को जाहिर करने का माध्यम बन जाएंगे न कि खुशी खोजने का अगर आप खुशी पाने के लिए रिष्टा बना रहे हैं और दूसरे इंसान से खुशी निचोडने की कोशिश कर रहे हैं और दूसरा इंसान आपसे खुशी निचोडने की कोशिश कर रहा है, तो ये रिष्टा कुछ समय बाद तकलीफ पहुँचाएगा। शुरुवात में हो सकता है कि चीजें ठीक रहे हैं, क्योंकि कुछ उमीदें पूरी हो रहे हैं, लेकिन अगर आप खुद ही आनन्द में बन गए हैं और आप रिष्टे इसलिए बना रहे हैं क्योकि आप अपनी खुशी प्रकट करना चाहते हैं, तब कोई आपके बारे में शिकायत नहीं करेगा, क्योंकि आप अपनी खुशी फैला रहें न कि दूसरे इंसान से खुशी पाना चाहते हैं तो अगर खुशी प्रकट करना और फैलाना ही आपका जीवन बन जाता है न कि खुशी खोजने की कोशिश तो रिष्टे स्वभाविक रूप से शांदार होंगे आप लाखों रिष्टे रख सकते हैं और फिर भी उन्हें अच्छे से जारी रख सकते हैं अब किसी दूसरे की उमीदों को पूरा करने के इस पूरे सरकस का सवाल ही नहीं उठता क्योंकि अगर आप खुशी फैलाते हैं तो वे हर हाल में आपके साथ होना चाहेंगे क्योंकि आपके साथ होना चाहेंगे